सीरियल DIL KO TUMSE PYAR HUA की कहानी में फाइनली आज के एपिसोड में लावण्या के सामने अपने दिल की बात रख देगी जानवी और कह देगी कि वो नहीं करती है पृथ्वी से प्यार, बल्कि वो करती है यहाँ पर वो भी सिर्फ और सिर्फ चिराग से प्यार। जिस बात को सुनकर अब यहाँ पर पृथ्वी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और कहेगा कि मैं इस लायक हूँ ही नहीं कि मैं जानवी को डिजर्व करूँ, और वो अब यहाँ तोड़फोड़ मचाकर अपने हाथ की नस भी काटना यहाँ शुरू कर देगा, जिससे अब मित्तल परिवार के लोग चिल्लाने लग जाएंगे और जानवी भी शौक में आ जाएगी। अब खबरों की माने जाए तो कहा जा रहा है ये जानवी का सपना है कि उसने सभी के सामने चिराग को प्रपोज कर दिया है, लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट तब आएगा जब इस तिलक सेरेमनी में दीपिका भागती दौड़ती पहुंच जाएंगी और वो इतनी थक चुकी होंगी भागते भागते कि एंट्री गेट पर ही वो गिर जाने वाली होंगी। ऐसे में अब यहाँ दीपिका को देखकर पहुंचेंगे चिराग उन्हें गिरने से बचाने के लिए, और अब ये सब बाकी घर के लोग देखेंगे। इसी दौरान आप देखेंगे कि यहाँ पर पहुंच जाने वाले हैं वो भी चिराग के सामने यशवंत यानी कि दीपिका के पापा, जो सभी के सामने दीपिका के यहाँ पर असलियत बताने वाले हैं। जी हाँ, सभी घर वाले यहाँ ये कहते हैं, खासतौर से लावण्या, कि इस नौकरानी की खातिर आप हमारे बेटे की तिलक सेरेमनी रोक रहे हैं, लेकिन तभी यशवंत बताएगा कि ये नौकरानी नहीं, मेरी बड़ी बेटी है। और ये बात जानने के बाद ये यहाँ पर आप देखेंगे चिराग शॉक्ड हो जाएगा, लेकिन लावण्या अब रिश्ता तोड़ देगी।